Family Guru. साकार करें सपने अपने।
संडे के दिन आप ज्वेलरी की बरसात में भीग जाएंगी। एक तरफ से नॉर्थ इंडिया की ज्वेलरी आपका दिल जीतने आ रही है, दूसरी तरफ साउथ इंडिया की ज्वेलरी आपको दीवाना बनाने के लिए तैयार है। मैं भी आपको ज्वेलरी के ज्योतिष से जुड़ी कुछ खास जानकारियां दूंगी, तो चलिए ज्वेलरी के अनोखे महामुकाबले की शुरुआत करते हैं। साउथ इंडियन ज्वेलरी और नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी के बीच होगा महामुकाबला। ये शुरू ही होने वाला है, लेकिन इससे पहले आपके काम की एक जानकारी दे देती हूँ। आपको घर में जो आपके पास गोल्ड, चांदी सब चीजें हैं, ज्वेलरी है, पैसे, ये किस डायरेक्शन में रखना चाहिए, आइए ये जान लेते हैं। सबसे पहले जानिए आपको कैसे पता चलेगा कि जिस डायरेक्शन की मैं बात करने जा रही हूँ वो आपके घर के हिसाब से किस तरफ होगी। साउथ डायरेक्शन में पैसा, सोना, चांदी और आभूषण रखने से नुकसान तो नहीं होता, लेकिन बहुत ज्यादा बढ़ता भी नहीं है, इसलिए कोई खास फायदा नहीं है। ईस्ट डायरेक्शन, यहाँ घर की संपत्ति तिजोरी रखना बहुत शुभ होता है और उसमें बढ़ोतरी होती रहती है। वेस्ट डायरेक्शन, यहाँ धन संपत्ति और आभूषण रखे जाएं तो कुछ ना कुछ शुभ जरूर होता है। घर का मुखिया अपने सगे संबंधित, अपने जितने अच्छे रिलेटिव्स और दोस्त हैं उनके साथ उनकी मुश्किल पूरी तरह से बांटता है। आग्नेय कोण, दक्षिण पूर्व, यहाँ धन रखने से धन घटता है क्योंकि घर के मुखिया की आमदनी घर के खर्चे के हिसाब से कम हो जाती है, इस वजह से कर्जे के हालात बने रहते हैं। साउथ वेस्ट कोने में, यहाँ अगर आप पैसा रखते हैं, महंगा सामान आभूषण रखे जाएं तो वो टिकते जरूर हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखना जरूरी है, यहाँ पैसा और रखा हुआ जेवर गलत ढंग से कमाया हुआ होता है। North west area, north west में धन रखा जाए तो खर्च जितनी आमदनी जुटा हुआ है मुश्किल से होता है। ऐसे में बजट हमेशा गड़बड़ा जाता है, मतलब इतने पैसे आए तो अचानक इतना खर्चा आ जाएगा और कर्जदारों से सताए जाते हैं ऐसे लोग। अगर आप इसको ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में रखते हैं तो एक लड़का बहुत बुद्धिमान होता है, और अगर इसको नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में रखते हैं तो लड़की बहुत बुद्धिमान होती है, नाम कमाती है। सीढ़ियों या टॉयलेट के सामने भी तिजोरी बिल्कुल रखना नहीं चाहिए। तिजोरी वाले कमरे में कबाड़ या मकड़ी के जाले होने से नेगेटिव एनर्जी पैदा होती है, जो परिवार की खुशहाली में बाधा पैदा करती है। घर की खुशहाली में बाधा अगर पैदा हो रही है तो घर के अंदर से देखने पर, घर के अंदर से देखें, घर के आगे का पार्ट अंदर से देखें, आगे के पार्ट के राइट हैंड की खिड़की पर कमरे में घर के जेवर, गहने, सोने चांदी के सामान, लग्जरी आर्टिकल्स रखे जाते हों, उस घर की मालकिन को सारी सुख सुविधाएं पसंद होती हैं और उसे बहुत खुशियां प्राप्त होती हैं। उसका पैसा बेमतलब की चीज़ों पे खर्च होता है और सेहत हमेशा नरम गरम रहती है।
अब आगे बढ़ने से पहले नॉर्थ versus south Indian jewellery का महामुकाबला देख लेते हैं। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, मुझे तो दोनों ज्वेलरी बहुत पसंद है। देखते हैं आपको कौन सी पसंद आती है।
आज मैं आप पहुंची हूँ मार्केट में और यहाँ पर देखूंगी कि साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी में कौन सी ज्वेलरी ज़्यादा अच्छी है, कौन सी मुझ पे ज़्यादा सूट करेगी और साथ ही साथ किस ओकेजन पे किस तरह की ज्वेलरी के साथ, कैसी ड्रेस के साथ आप कैरी कर सकते हैं। तो आज शुरू करते हैं north Indian jewellery versus south Indian jewellery, यानी नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन का महामुकाबला। और यहाँ पर मेरे साथ अभिषेक हैं वॉयला से। Abhishek, welcome to India News.
Thank you Geetam.
मैं बहुत कंफ्यूज रहती हूँ कि नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी अच्छी है या साउथ इंडियन, और आज बहुत सारे डिज़ाइंस आप I am sure मुझे बताने वाले हैं। तो सबसे पहले नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी के बारे में बताइए, क्या कुछ है?
That's the beauty of Indian jewellery. India के हर एक स्टेट्स में इतने सुंदर आर्ट फॉर्म्स हैं और वो चीज़ आपको ज्वेलरी में देखने मिलता है। जैसे आप देखेंगे नॉर्थ में स्पेशली जब कुछ वेडिंग सीजन हुआ, स्पेशल ओकेशन हुआ, तो इन्होंने पहना हुआ है uh, ये कुंदन बेस्ड चोकर है जो बहुत ही कंटेम्प्रेरी और ट्रेडिशनल का मिक्स डिज़ाइन है। हमारा स्टूडियो वाला का कलेक्शन है। Basically it goes more with ethnic. इसके साथ में आप जो रेड स्टोन्स देख रहे हैं ये ruby look alike semi precious stones हैं और कुंदन का वर्क है इसमें। इसका कंप्लीट सेट है। You can see the hangings, गले में चोकर है, हैंड बैंड्स हैं, आपका फिंगर रिंग्स हैं और uh, यहाँ पे uh, मांग टीका भी है। तो कुछ जैसे घर में जब भी स्पेशल ओकेशन होता है तो ऐसा मेकअप बहुत अच्छे से ट्रेडिशनल स्टाइलिंग के साथ में जाता है।
यानी कुंदन ज्वेलरी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है नॉर्थ इंडियन में, और अगर वेडिंग सीज़न ऑन है, आप चाहते हैं कि कुछ बहुत स्पेशल से ओकेजन में आप बहुत खूबसूरत लगे, तो आप नॉर्थ इंडियन की कुंदन ज्वेलरी ले सकते हैं।
एग्जैक्टली.
अब साउथ इंडियन की बात करते हैं। साउथ इंडियन में बहुत कुछ सुंदर लगने वाले ऑप्शंस होते हैं और यहाँ पर भी मैं देख रही हूँ, इसके बारे में बताइए क्या कुछ इन्होंने कैरी किया हुआ है और डिज़ाइंस बहुत ज़्यादा अपील कर रहे हैं।
आप मेरे से पूछे क्या कुछ कैरी नहीं किया है इसमें उन्होंने। बेसिकली साउथ स्पेशलिटी है वहाँ का temple jewellery, gold based jewellery. So इन्होंने वेस्ट बैंड्स आप देख सकते हैं, she is carrying beautiful waist band है, हाथों में बड़ा चौड़ा इनका वो है, बाजूबंद है, बैंगल्स हैं, वेरी यूनिकली डिजाइन बैंगल्स हैं which is purely gold based. It's a look alike fine jewellery. And then you can see her रानी हार। रानी हार में आप देखेंगे लक्ष्मी जी की का आइडल बना हुआ है, गॉडेस लक्ष्मी का, और उसमें आ, उ, उ, उस, उसके सेम उनके पास में सेम रानी हार के साथ में उन्होंने नेक लाइन से टीम अप किया हुआ है। बिग बिग हैंग शैंडलियर है उनका, सॉरी बिग हैंगिंग्स है उनका।
और ये एक सबसे यूनिक जो बना देता है जो कमर बेल्ट है, वेस्ट बेल्ट जिसे कहते हैं, ये भी साउथ इंडियन ज्वेलरी को बहुत ज़्यादा खास बना देता है और ये एक नया लुक देता है।
हाँ जी,
बिल्कुल
करेक्ट। आप उसमें देखेंगे उसमें जो डिज़ाइन है वो चेन चेन के जैसे है, वो भी एक आर्ट फॉर्म है और वो गोल्ड में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो साउथ में जैसे स्पेशल ओकेशन हो गया, वेडिंग हो गई या कुछ पूजा हो गया, उसके लिए लोग ये टेम्पल ज्वेलरी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। And it's evergreen, it's not कि ये आप पहनेंगे तब पहनेंगे, ये हमेशा ही से स्टाइल में रहा है और अभी भी वो हमेशा ही एवरग्रीन है।
स्टाइल में रहने वाला है। यानी साउथ इंडियन में टेम्पल ज्वेलरी बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है, बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हमेशा से रहती है और हमेशा एवरग्रीन रहने वाली है। लेकिन और भी बहुत सारे डिज़ाइंस होते हैं और अभी बहुत सारे कंपैरिजन्स करने भी बाकी हैं, तो देखते हैं कि नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी और साउथ इंडियन ज्वेलरी में और क्या कुछ खास है।
अभी इनके पास और भी बहुत कुछ बाकी है, लेकिन पहले आपके काम की एक और जानकारी। अगर आपको सपने में ज्वेलरी दिखाई देती है तो इसका क्या मतलब होता है, कभी सोचा है? आज जान लीजिए। अगर आपने सपने में किसी कम उम्र की महिला के कान में झुमका पहने देख लिया तो समझ लीजिए भविष्य में कोई अच्छा समाचार मिलने वाला है। अब गोल्ड की बात कर लेती हूँ। अगर सपने में सोना दिखाई दे तो समझ लीजिए कि परिवार में बीमारी बढ़ सकती है, धन हानि हो सकती है, बचकर रहने की जरूरत है। अगर सपने में सोना मिलता दिखाई दे जाए तो पैसे की बढ़ोतरी हो सकती है। अगर आप सपने में गोल्ड किसी दूसरे को देखते हैं, ऐसा देखते हैं, तो दूसरे को लाभ पहुंचा सकते हैं। अगर सपने में सोना गिरवी रखा देखते हैं अपना या दूसरे का, तो आपका अपमान हो सकता है, बचकर रहने की जरूरत है। अगर कोई लड़का सपने में कोई गहना देखे तो भारी पारिवारिक खर्चे होंगे, यानी कि एक्सपेंडिचर्स होंगे। अगर वो गहना देखे तो उसकी पत्नी या लवर के ऊपर आफत आ सकती है। वहीं अगर लड़की सपने में एक या अनेक गहना देख ले तो उसके पति की समृद्धि होगी। अगर सुहागन सोने के गहनों को पहने सपना देखे तो वह अपने पति के संबंधित किसी अच्छी जगह पर उसको अच्छे से रिप्रेजेंटेशन या हम ये बोलेंगे उसको सम्मान मिलेगा। लेकिन अगर चांदी के गहनों का पहनना देखें तो उसे पति के गरीब होने लगेंगे, मतलब ये लक्षण है कि हस्बैंड को कोई लॉस हो सकता है, तो आपको ध्यान देने की जरूरत है। कुंवारी लड़की सपने में अगर गहना देखे तो उसका पति जो है बहुत ज़्यादा उसकी एक्सपेक्टेशंस जितना रिच नहीं होगा, ऐसा कहा जाता है। पर खैर डिपेंड करता है, एक दिन चांदी आया अगले दिन सोना आ गया तो, पर फिलहाल इसका ये मतलब है। या आपकी कोई भी एक्सपेक्टेशंस अगर नॉर्मल है तो वो पूरी नहीं होंगी, ऐसा भी होता है। अगर कुंवारी लड़की सपने में गहना पहने हुए देखे तो वो बहुत अच्छे रिच परिवार में जाती है।
अभी आपको ज्वेलरी से जुड़ी खास टिप दूंगी, लेकिन पहले नॉर्थ versus साउथ Indian जेवलरी का मुकाबला देख लेते हैं। ऐसा शो आपको कहीं और मिलेगा? खोजने पर भी नहीं मिलेगा। इसीलिए सास बहू Family Guru को देखते रहिए, हम आपकी हर चीज का ख्याल रखते हैं।
साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी का महामुकाबला, यानी south Indian versus north Indian. और हमने आपको ब्राइडल ज्वेलरी बताई, हमने आपको कुंदन ज्वेलरी बताई, टेम्पल ज्वेलरी बताई और साथ ही साथ हमने आपको बहुत एलिगेंट और स्लीक सा लुक भी बताया। और अब बताते हैं रेगुलर कैजुअल लुक में आप कैसी ज्वेलरी कैरी कर सकते हैं। अभिषेक मेरे साथ यहाँ पर हैं और सब सब सारी ज्वेलरी मैंने देख ली है, सारा कलेक्शन देखा है और I am sure मैं इसके बाद बहुत सारी शॉपिंग भी करने वाली हूँ। बट अभी की अगर बात करें तो आ, हम कैजुअली बहुत सारे चाहते हैं कि कैजुअली बहुत ज्वेलरी हम कैरी करें, अच्छी लगे, वो एक नया लुक भी ऐड कर देती है। तो कैजुअल में नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन कैसी ज्वेलरी कैरी कर सकते हैं?
हाय गीतम, अभी आप देखेंगे तो नॉर्थ इंडियन में इन्होंने टेसल्स कैरी किया हुआ है। दिस इज एक्चुअली इन. इसके साथ में
टेसल्स हम किसे इयरिंग्स को हम टेसल्स के
ये इयररिंग जो आप, ये जो आप देख सकते हैं जो थ्रेड्स हैंगिंग्स हैं, दैट इज़ कॉल्ड टेसल्स. और उसमें आप देखते हैं इन्होंने टीम अप किया हुआ स्टूडियो वाला जयपुर कलेक्शन के साथ में, जिसमें green and crimson cream colour का वर्क हुआ है। साथ में इन्होंने हमारा एक फोकलोर कलेक्शन है, उसकी इयररिंग पहनी है। तो it's very very contemporary styling, this is very contemporary styling. और ये जो कैजुअली सूट के साथ में इन्होंने टीम अप किया हुआ है, ये बेसिक जो छोटे ओकेशंस होते हैं उनमें काफ़ी एलिगेंट लगता है।
यानी पंजाबी लुक एकदम अच्छे से आप देख सकते हैं कि पूरा पंजाबी लुक, ये दिल्ली वाला पंजाबी लुक आ रहा है, यानी कि इसमें सूट भी है और जो इयररिंग्स हैं वो हैंगिंग्स हैं। टेसल लुक अभिषेक बता रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा
फैशन में है।
फैशन में है, ट्रेंड में है, इनमें है। और अब बात करते हैं साउथ इंडियन ज्वेलरी की। साउथ इंडियन में जो कैजुअल, अगर आप कैजुअल लुक चाहते हैं तो आपके पास क्या ऑप्शंस हैं, कैसे आप उसको कैरी कर सकते हैं। अभिषेक, साउथ इंडियन में भी हम कैजुअल लुक बहुत प्यार तरह, बहुत प्यारे से, बहुत खूबसूरत तरह से कैरी कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं इन्होंने actually she is wearing sequence of gold pearls, उनके साथ में इन्होंने एक बड़ा रिंग कैरी किया हुआ है। वो जो रिंग है वो अपने आप में एक बहुत ही ब्यूटीफुल है और वो उसके साथ में बहुत कम से कम ज्वेलरी, गले में कुछ भी नहीं पहना हुआ है क्योंकि ear rings are pretty big. और इयर रिंग्स में आप देख रहे हैं इनका मल्टी लेयर्ड जो झुमकी होती है वो मल्टी लेयर्ड है। ऊपर जो है उसमें बीट्स हैं, नीचे फिर से गोल्ड बेस एक झुमकी लटक रही है, चेन से वो है, और सबसे टॉप में आप देखेंगे तो वहाँ पे मीना है। So it's very you know good good for small occasion. आप छोटा कोई बर्थडे पार्टीज हो गया, कोई रिंग सेरेमनीज में फ्रेंड के इवेंट में जाना है, उसके लिए ये स्टाइलिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं ये टीम अप करके।
और गोल्डन कलर कहा जाता है कि साउथ में बहुत ज़्यादा पहना जाता है, इसलिए गोल्डन कलर का अगर अटायर है तो आप उससे मैच करता हुआ उस तरह की आप ज्वेलरी पहन सकते हैं। और आप हाथ में भी जो आप रिंग पहन रहे हैं वो भी बहुत खूबसूरत लगेगी। और नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन के हमने आपको तरह तरह के लुक बताए, लेकिन कौन सा ज़्यादा अच्छा है, कौन सा जो लुक है वो सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है?
It's very difficult which one is beautiful to choose, right eyes or left eyes. So both are equally good. It's just the way of styling and teaming up. कौन सा ओकेशन है, कैसा अपैरल आपने कैरी किया हुआ है, बेसिस दैट हम कोई भी आर्ट फॉर्म बेस्ड जो ज्वेलरीज हैं, be it from south be it from north, दोनों ही पहन सकते हैं और दोनों की अपनी अपनी ब्यूटी है।
बिल्कुल, तो दोनों की अपनी अपनी ब्यूटी है, दोनों ही आप कैरी कर सकते हैं, दोनों में ही आप खूबसूरत लगेंगे। बस ध्यान रखिए कि आप अगर नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी पहन रहे हैं तो आप नॉर्थ इंडियन जो ड्रेसेस हैं, जो सूट हैं, उनको आप कैरी कर सकते हैं। पटियाला के साथ बहुत ज़्यादा इन होगी। अगर आप साउथ इंडियन पहन रहे हैं तो आप उस तरह का लुक रखिए, आप गोल्डन कलर्स ज़्यादा ऑप्ट कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं साउथ इंडियन में भी और नॉर्थ इंडियन में भी, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं साउथ इंडियन या नॉर्थ इंडियन, दोनों ही ज्वेलरी में आप बहुत खूबसूरत लगेंगे।
North versus south Indian jewellery का महामुकाबला जारी है। अब देखते हैं क्या सामने आने वाला है। मुझे मालूम है आप भी बहुत एक्साइटेड हैं।
भाई दुल्हन चाहे नॉर्थ इंडिया की हो या साउथ इंडिया की, खूबसूरत उतनी ही लगती है, लेकिन दुल्हन के लिए नॉर्थ इंडिया में ज्वेलरी बिल्कुल अलग होती है और साउथ इंडिया में बिल्कुल अलग। अभिषेक, अब हम नॉर्थ इंडियन और साउथ इंडियन की ब्राइडल ज्वेलरी की बात कर रहे हैं, उसमें बताइए क्या डिफरेंस होता है और कौन सी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है? भाई मैं तो बहुत कंफ्यूज हूँ।
दोनों ही बहुत खूबसूरत लग रही हैं एंड uh, अपनी अपनी अलग ब्यूटी है। आप देखेंगे इसमें जो गोल्ड बेस्ड ज्वेलरीज होती है मोस्टली साउथ इंडियन में, and she is wearing this layered rani haar kind of thing which is big haar, and गले में नेक में उन्होंने चोकर डाला हुआ है। और जो ये फिलीग्री आर्ट है ज्वेलरी की, गोल्ड बेस्ड ज्वेलरी है, वेस्ट बैंड में आप स्पेशली देख सकते हैं वो जो आर्ट है वो गुथा हुआ ब्रेडेड आर्ट होता है। और coming to the north Indian, यहाँ पे इन्होंने कुंदन बेस्ड बस्टियर्स पहना हुआ है जो बहुत ही हैवी है। It's a semi bustier kind of thing. इसका पूरा कंप्लीट सेट डाला हुआ है। You can see on neck, ears, rings and हाथ में इन्होंने बाजूबंद पहना हुआ है। ये सब जो है ये भी बहुत ही ज़्यादा आजकल इन है और आप कोई भी ब्राइडल अटायर हो गया उसके साथ में बहुत अच्छे से टीम अप कर सकते हो। Irrespective of any colour it goes well, it goes with lighter colour, dark colour में भी ये बहुत अच्छा दिखता है। तो अपनी अपनी ब्यूटी है दोनों ही ज्वेलरीज की, दोनों ही ब्राइड्स, आप both are looking absolutely beautiful.
बिल्कुल, तो एक गोल्डन है और दूसरा आप कुंदन ज्वेलरी का वर्क देख सकते हैं। दोनों ही दुल्हनें बहुत खूबसूरत लग रही हैं और आप देखते हैं, आप डिपेंड करता है कि आप क्या कुछ कैरी करते हैं और उस हिसाब से आप नॉर्थ इंडियन ज्वेलरी का स्टाइल यानी गोल्डन स्टाइल या फिर साउथ इंडियन ज्वेलरी आप कुछ भी कैरी कर सकते हैं। दोनों ही अटाइस में दोनों ही दुल्हन बहुत खूबसूरत लगेंगी।